Hello students, welcome to Magnet Brain. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। Myself Neha Verma from Magnet Brain. Students, Magnet Brain एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको किंडरगार्टन मींस केजी से क्लास ट्वेल्व तक आपको आपके सारे टॉपिक्स मीन्स आपके जितना सिलेबस है सबके आपको वीडियो मिलेंगे। और हाँ स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपको टीचर्स एक दो चैप्टर या एक दो टॉपिक पढ़ा के आपसे किसी भी पेमेंट की डिमांड नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि Magnet Brain is totally a free of cost channel. Free of cost का मतलब यहाँ से पढ़ाई करने का आपको कोई भी पेमेंट नहीं देना पड़ता, ठीक है? तो करिए यहाँ से पढ़ाई, हर वीडियो बार बार देखिए, राइट? लेकिन आज हम यहाँ पे पढ़ाई नहीं करने वाले हैं। शिक्षाप्रद कहानी मतलब समझ गए? आज आप सुनने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार कहानी और ऐसी कहानी जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा, राइट? तो चलो सुनते हैं आज की कहानी। स्टूडेंट्स, ये कहानी है एक कबूतर की और चींटी की। चींटी और कबूतर हमारी कहानी का नाम है। मींस इसमें एक छोटी सी चींटी है, ये दिख रही है आपको, छोटी सी चींटी है ना। चींटी क्या होती है? एंट, है ना। और कबूतर पिजन, ये बर्ड है और ये इंसेक्ट है, ठीक है। तो इनकी कहानी है ये भाई, चींटी की और कबूतर की। तो एक दिन क्या हुआ कि एक कबूतर उड़ रहा था एक तालाब के आसपास, ठीक है, और वहां पे जमीन पे एक छोटी सी चींटी रेंग रही थी। उसके बाद क्या हुआ, चींटी ने सोचा मैं यहाँ से उस तरफ पार कर लूं ये तालाब को। चींटी ने क्या सोचा कि मैं यहाँ से इस तरफ से इस तरफ मैं पार कर लूं, है ना। वो धीरे धीरे तालाब के पास पहुंची और क्या हुआ फिर, वो जैसे ही तालाब के पास गई, अंदर गई और वो डूबने लगी पानी में, है ना। चींटी तो इतनी सी होती है भैया, तालाब तो बहुत बड़ा था और वो डूबने लगी। जैसे ही वो डूब रही थी तो ऊपर उड़ते हुए कबूतर ने चींटी को देख लिया। कबूतर चींटी को जानता नहीं था स्टूडेंट्स, वो जानता ही नहीं था, पहली बार उसने चींटी को देखा था, लेकिन उसने देखा कि चींटी डूब रही है। उसने सोचा मैं क्या करूं, कैसे इस चींटी को बचाऊं। उसको एक आइडिया आया दिमाग में। उसने क्या किया, एक पेड़ का पत्ता तोड़ा, है ना, पेड़ का पत्ता तोड़ के लाया और उसने वो पानी में डाल दिया। जैसे ही पानी में डाला, चींटी झट से पत्ते के ऊपर बैठ गई। और स्टूडेंट, पत्ता क्या होता है, हल्का होता है पानी से, तो वो पानी में तैरता है, स्विम करता है, मीन्स डूबता नहीं है पत्ता, है ना। क्या करेगा वो, फ्लोट करेगा पानी में। क्या करेगा पत्ता, फ्लोट करेगा। और वो चींटी उसके ऊपर बैठ गई। चींटी बड़े आराम से बैठ गई और वो डूबने से बच गई, है ना स्टूडेंट। तो कबूतर ने क्या किया, चींटी की मदद करी, राइट, और चींटी आराम से अपने दूसरे किनारे पर पहुंच गई, ठीक है। उसके बाद चींटी ने कबूतर को thank you बोला। क्या बोला? Thank you दोस्त, तुमने मेरी जान बचाई, तुमने मेरी मदद करी। अगर आज तुम मुझे नहीं बचाते तो मैं तो डूब जाती और मर जाती। तो कबूतर ने क्या बोला? कोई बात नहीं चींटी बहन, आज से हम दोनों दोस्त। ठीक है, उस दिन से कबूतर और चींटी पक्के दोस्त हो गए। वो हर कभी मिलते थे, साथ में बैठ के भोजन करते थे और बहुत सारी बातें करते थे। ठीक है, अब एक दिन क्या हुआ, जंगल में शिकारी आया। कौन आया? शिकारी। शिकारी कौन होता है? जो शिकार करता है जानवरों का। उनके पास बंदूक होती है। उसने देखा ऊपर कबूतर को, एक कबूतर उड़ रहा है और ये हमारा वही चींटी का दोस्त कबूतर था। उसके बाद उसने अपनी बंदूक निकाली और कबूतर पे निशाना लगाने की कोशिश करने लगा। ये कौन देख रहा था? चींटी ने देख लिया। और जैसे ही चींटी ने देखा, उसने सोचा अब मैं क्या करूं। उसने झट से शिकारी के पैर में काट लिया। चींटी बहुत तेज काटती है स्टूडेंट, है ना, बहुत छोटी सी होती है, लेकिन जब वो काटती है तो बहुत खुजली, बहुत जलन होती है, है ना। उसने झट से शिकारी के पैर में काट लिया। जैसे ही उसने पैर में काटा, शिकारी का निशाना चूक गया। मतलब वो कबूतर को निशाना लगा रहा था, उसका निशाना कहीं और लग गया और कबूतर झट से उड़ गया, है ना स्टूडेंट। तो क्या हुआ, यहाँ पे चींटी ने कबूतर की जान बचाई। और पहले किसने जान बचाई थी? पहले कबूतर ने चींटी की जान बचाई थी। तो क्या हुआ, फिर कबूतर ने बहुत बहुत शुक्रिया बोला चींटी को। बोला चींटी बहन, आज तुमने मेरी मदद करी, है ना। क्या बोला कबूतर ने? चींटी बहन आज तुमने मेरी मदद करी। तो चींटी ने क्या बोला? दोस्त, उस दिन तुमने मेरी मदद करी थी, आज मैंने तुम्हारी मदद कर दी। दोस्त तो हमेशा एक दूसरे की मदद करने के लिए होते हैं, है ना। तो क्या हुआ स्टूडेंट, क्या हुआ, इससे दोनों की दोस्ती और पक्की हो गई, है ना। दोनों एक दूसरे के दोस्त थे। जब चींटी को जरूरत थी तो कबूतर ने उसकी मदद करी, जब कबूतर को जरूरत थी तो चींटी ने उसकी मदद करी, राइट। तो क्या हुआ, इससे हमें क्या शिक्षा, हमने क्या सीखा कि हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। मतलब अगर आपको कोई भी ऐसा इंसान दिखे, कोई भी व्यक्ति दिखे जिसकी आप मदद कर सकते हो तो ज़रूर मदद करो, क्योंकि कभी हो सकता है आपको भी ज़रूरत पड़े, तब वो इंसान भी या कोई भी आपकी भी मदद करेगा, है ना स्टूडेंट। तो इस कहानी से हमने क्या सीखा कि एक दूसरे की मदद हमेशा करनी चाहिए। जहां भी आप मदद कर सकते हो वहां करो। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आप स्कूल में हो, है ना, और आपका दोस्त पेंसिल नहीं लाया, इरेजर नहीं लाया और आपके पास एक्स्ट्रा है तो उसको दे दो, इससे उसकी मदद हो जाएगी और आप लोग की दोस्ती भी गहरी हो जाएगी, है ना। फिर किसी दिन अगर आप नहीं लाओगे तो वो आपको भी देगा।
तो स्टूडेंट, ऐसी छोटी छोटी सी बातें होती हैं जिसमें हम एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। आप घर में अपने फैमिली मेम्बर्स की मदद करिए, है ना। कोई भी अगर फैमिली मेम्बर, मान लीजिए मम्मा थक गई हैं, मम्मा की हेल्प करिए, पापा की हेल्प करिए, अपने भाई बहन की हेल्प करिए। ओके स्टूडेंट, तो देखा जैसे चींटी और कबूतर ने एक दूसरे की हेल्प करी, आप भी हमेशा एक दूसरे की हेल्प करिए। ठीक है स्टूडेंट, तो थी ना कहानी मज़ेदार। दोनों की कहानी भी मज़ेदार थी। जो चींटी कर सकती थी वो चींटी ने किया, जो कबूतर कर सकता था वो कबूतर ने किया, लेकिन दोनों की मदद हो गई। राइट स्टूडेंट, तो इस कहानी से हमने क्या सीखा? हमेशा एक दूसरे की मदद करो। राइट स्टूडेंट, तो ये कहानी आपको मिल जाएगी Magnet Brains की वेबसाइट पर। जैसे ही आप किंडरगार्टन चूज करेंगे हिंदी, आपको कहानी मिल जाएगी। चींटी और कबूतर जैसी बहुत सी कहानियां हैं यहाँ पे, जो सुन के आपको मज़ा भी आएगा और आप उन कहानियों से बहुत कुछ सीखेंगे भी। तो कहानी सुनिए और दूसरों को भी सुनाइए। राइट स्टूडेंट, सो स्टूडेंट ये सब आपको मिलता है Magnet Brains पर। यहाँ आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है स्टूडेंट्स। राइट, तो यहाँ आपको देखिए आपका पूरा सिलेबस भी मिल गया, आपको कविताएं भी सुनने को मिलती हैं और आपको कहानियाँ भी सुनने को मिलती हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए जो मन चाहे सिलेबस देखिए, आपके वीडियोस देखिए, स्टोरीज देखिए, पोएम्स देखिए, कविताएं देखिए। ओके, तो चलिए नेक्स्ट कहानी या नेक्स्ट कविता में हम Next Video में मिलेंगे। Till then bye bye, take care.